वेलकम बेक तुमाई अनादर ब्लोक्स, I hope कैप सब ठीक होंगे, सुबह के बढने वाले हैं नौ और मैं गई थी जीनु को टूशन छोड़ने, आज टूशन और स्कूल दोरो चालू हो गया है, इसलिए मैं उसको टूशन छोड़के आई हूँ, अब जा रही हूँ घर पे, घर पे जांके जीनु के लिए टिफिन बनाऊंगी, डाल चावल मैंने रख दिया था, अब इस सब्जी रोटी बनाऊंगी, फिर उसको टूशन लेने जाऊंगी, टूशन लेके आके उसको खाना खिलाके फिर उसको स्कूल छोड़ने जाऊंगी, जीनु के लिए बना रही हूँ, जीनु के चरण है बना लेती हूँ, फिर दस बजे जीनु को टूशन लेने जाना है, जीनु के खापा भी सुझे साड़े साथ बजे ब्यूटी बे चल जाते हैं, वो बारा बजे खाने को आते हैं, जीनु को टूशन देने जा रही हूँ, देखे जीन साम रही है, उसकी टीचर का फोन आया था, उन्होंने बोला, आप लेने आ रही हो, तो मैं बोला हाँ, मैं सामने आ रही हूँ, आप उसको छोड़, इसले जीनु आ रही है, देखे, जीनु को खाना दे दिया है, उसको दाल चावल नहीं खाना है, बोलती है, ममा मुझे सबजी रोटी ही दे दो, इसले वो सबजी रोटी खाएगी, आपकी फेड़ेट सबजी है ना बेटा, दाल चावल पेक कर दू, डंबा में, तो क्या सबजी रोटी ही लेके जाओगे, ये साइट तो देखो, खाओ, कैसा बनाए, कैसा, अच्छा, अच्छा बनाए, जिनु को स्कूल छोड़ने, जिनु की स्कूल बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, इसलिए हम रोट चल के ही जाते है, थोड़ी ही दूर है, तो चल लेगा, इसमें जिनु को छोड़के आती है, हम जिनु के स्कूल पहुँच गए है, को जिनु अंदर जा रहे है, उसके क्लास तर छोड़के आते हैं गाइस, देखेंगे, जिनु का क्लास रूम, बाब बाई, तो लिए गाइस, अब चलते हैं गर, गर जाके थोड़ा काम करते हैं, जिनु के पापा आ गए है, ड्यूटी से, उनको मैंने खाना दे दिया है, आलू, भिंडी की सब्जी, रोटी, पापड़ और दाल, मैंने भी ले लिया है, तो चले गाइस, अब हम खा लेते हैं, वापस आ गई है, उसको अच्छा नहीं लग रहा है, इसलिए उसके पापा उसको घर लेके आ गए, क्या हुआ बेटा, हाथ में दर्द हो रहा है, इसलिए वाज रो रहे थी, इसको हाथ में लग गया था, इसलिए वाज रो रहे थी, उसके पापा उसको सूर से लेके आ गए, तो चलिए गाइस, अब थोड़ा आराम करते हैं, आपको मेरा वीडियो बसंद आया हो, तो लाइक से रोड़ सस्क्